वेल्कम तु आल जैसे कि आपको पता हैं चप्टर कर रहे हैं हम आज एक्सराइज 7D स्टार्ट करेंगे 7D का क्वेशन पर वाद एक्सराइज जैसे हमने 7C में क्वेशन किये थे वैसे ही है लेकिन उस टाइम यो X-square का कोफिशेंट था वहां पर 1 हुआ करता था जाने की कुछ भी नहीं लिखा होता था किसी के अब क्या है X-square के साथ कोई Y-square करता जो भी 1-square वाल टर्म होगी उसके साथ कोफिशेंट है सम तो जो है वो मिडल टर्म ही रहेगी 70 प्रोड़क्ट में मैंने क्या बोला था कोफिशेंट ऑफ X-square इंटू कॉंसेंट तर्म कोफिशेंट ऑफ X-square क्या है 4 x 15 is प्रोड़क्ट क्या आ गया हमारा 60 और सम क्या आ गया 17 अब हमने 2 नंबर फाइंट आउट करने हैं कि जिनको सम करने से 17 आए और उनी दो नंबर को मल्टिप्लाइ करने से हमारे पास 60 आए तो हमारे क्या नंबर निकले 12 और 5 12 प्लस 5 इस 17 और 12 मल्टिप्लाइ 5 इस 6 अब हम इसके फैक्टर्स बनाएंगे 4 X-square प्लस 17 X प्लस 15 तो क्या आ गया 4 X-square प्लस 12 X प्लस 5 X प्लस 15 हमने मिडल तंब स्क्रिट की है 17 X को तोड़ा है 12 X प्लस 5 X में अब देखो हमने common जैसे हमने first exercise में निकालते थे first two में से common फिर दूसरे last two में से common first two में क्या सी common है दोनों में 4 common है दोनों में X common है 4 X common ले लिया हमने bracket में आया X प्लस 3 तो यहां से हमने 5 common ले लिया bracket में क्या आ गया X प्लस 3 क्योंकि 5 into x is 5x 5 into 3 is 15 अब क्या करते थे हम इसको और इसको मिला के one bracket B part है 2 X square minus 15 X plus 22 sum क्या है हमारा minus 15 और product क्या है इसका coefficient 2 and constant term 22 2 x 22 is 44 अब हमें दू नंबर ढूंने हैं जिनको multiply करने से 44 आए प्लस तो minus करने से minus 15 आए ठीक है अब देखो मारे पास है 11 4 जा 44 और 11 plus 4 क्या होते है 15 but हमें चाहिए minus 15 तो minus का निश्याना गा मैं बड़ी term को दे दूंगी तो फिर minus minus plus होते इसलिए दोनों term के साथ क्या आएगा minus minus 11 minus 4 जो है हमारे दो नंबर है अब क्या हो गया 2 X square middle term split की हमने minus 11 X minus 4 X plus 22 अब first 2 में से common निकालेंगे X common है तो bracket में क्या आ गया 2 X minus 11 minus 2 common है तो bracket में 2 X minus 11 आ गया अब first bracket कैसे बनेगी X और minus 2 से X minus 2 one time और 2 X minus 11 जो है E part 3 X square plus 11 X Y plus 6 Y square बीच में जो हमने part छोड़े हैं वो आप खुद करोगे try मैंने randomly parts ली है इसमें तो sum क्या है इसमें 11 वो product क्या है 3 into 6 is 18 तो number क्या बने ऐसे दो number 9 to 18 and 9 plus 2 is 11 विल गया हमें दो number तो हम 11 X Y को कैसे तोड़ेंगे 9 X Y और 2 X Y अब क्या करेंगे फाली दो तर्म इसे common दोनों में क्या common है 3 और दोनों में क्या common है X तो bracket में 3 X plus 2 Y in one bracket और X plus यहां पर X plus 9 नहीं X plus 3 आएगा 3 3 is a 9 होता है और यहां पर क्या आएगा X plus 3 next is 4 X square minus 4 X plus 1 sum is minus 4 product is 4 multiply 1 तो numbers क्या हैंगे हमें sum में minus 4 चाहिए 2 plus 2 क्या होंगे 4 बट हमें minus 4 चाहिए minus 2 minus 2 is minus 4 तो हम middle term कैसे split करेंगे minus 2X और minus 2X अब first 2 में से निकालो common 2X common bracket में क्या आ गया 2X minus 1 इसमें minus 1 common तो bracket में आ गया 2X minus 1 जब minus हम common लेते हैं बाहर तो यह वाला sign चेंज हो दो यहां पर plus था तो यहां पर क्या आ गया minus bracket कैसे बनेगी 2X minus 1 2X minus 1 h path किया है मैंने इसका 8X square minus 21X plus 10 sum क्या है minus 21 product क्या है 8 multiply 10 is 80 अब 2 number find out कर तो जिनको multiply करने से 80 है लेकिन condition क्या है हमको plus करने से 21 भी आना चाहिए तो 16 5 जा 18 and 16 plus 5 is 21 बट हमें minus 21 चाहिए इसमें minus 16 minus 5 तो मीटर टर्म स्प्रेट कर दी हमने minus 16X minus 5X अब first 2 में से common क्या हैगा 8 और X तो अंदर क्या बचकिया X minus 2 और X वाली 2 ते क्या common आएगा minus 5 तो बचकर में क्या बचकिया X minus 2 8X minus 5 और X minus 2 तो है हमारा answer है जे पार्ट किया है मैंने 11X square plus 19X minus 6 sum क्या है 19 product क्या 11 multiply minus 6 is minus 2 तो दो नमबर 22 multiplied 3 is 6 is 6 और 22 minus 3 is plus 19 तो बीचवाल टर्म को हम स्प्रिट कर देंगे क्या आएगा 22X minus 3X first 2 में से common 11X तो bracket में आगा X plus 2 अब इन दोनों में से minus 3 common आगया bracket में आगया X plus 2 तो मैंने आपको बला था minus इस फॉर्मल लेने पर यह वाला साइन केंज हो जाता है प्लस हो गया फॉर्स प्रेकर बनी 11X minus 3 सेकंड बनी X plus 2 पहले आप सारे पाड़े ध्यान से करोगे कॉपी पे और जो बच गिये हैं पाट उनको आप ट्राई करों यह झावा इस प्रष प्राई करूपी बाइच से करोगे चिज्ट भेचे बाई आप बनी